आज का हमारा टॉपिक है Doppler effect. The apparent change in the frequency of sound when the source, the observer and the medium are in relative motion is called Doppler effect. जब भी आपके सोर्स, ऑब्जर्वर और मीडियम रिलेटिव मोशन में हो तो जो साउंड हमें सुनाई देता है उसकी फ्रीक्वेंसी हमें डिफरेंट सुनाई देती है। जैसे एग्जांपल के लिए अगर ट्रेन आपकी तरफ को मूव कर रही है तो आपको उसका साउंड इंक्रीज होता हुआ सुनाई देगा, और अगर वो आपसे दूर जा रही है तो उसका साउंड आपको डिक्रीज होता हुआ सुनाई देगा। जब जबकि एक्चुअल में जो साउंड है वो तो फिक्स है, जो आपका विस्लिंग का साउंड होगा वो तो बराबर होगा, लेकिन due to their relative motion हमें जो साउंड है वो आपको डिफरेंट सुनाई देगा। इस तरह के इफेक्ट को हम नाम देते हैं Doppler Effect. इसमें सबसे पहले करेंगे apparent frequency when the source moves away from the stationary observer. इसमें हम एक ऑब्जर्वर लेंगे ओ, जो आप भी हो सकते हो, और सोर्स इसमें मे बी ट्रेन ले सकते हैं, ठीक है। तो हम ये एज्यूम करते हैं कि शुरू में सोर्स आपका जो है वो S1 पे है और आपका जो ऑब्जर्वर है वो O पे है। फिर हम मान एज्यूम करते हैं कि जो सोर्स पल्स जनरेट कर रहा है, साउंड जनरेट कर रहा है, वो आफ्टर उसका टाइम पीरियड कैपिटल टी है। मतलब अगर एक उसने अभी जनरेट किया तो दूसरा पल्स वो जनरेट करेगा आफ्टर कैपिटल टी टाइम के बाद, ठीक है। तो शुरू में हम टाइम ले लेते हैं ज़ीरो, जब शुरुआत हम करते हैं, आपका सोर्स है S1 पे और ऑब्जर्वर है O पे। तो एज्यूम करते हैं कि उसने यहाँ से पल्स जनरेट किया। जब पल्स जनरेट करेगा तो वो ऑब्जर्वर को सुनाई देगा आफ्टर टाइम टी वन, जो कि होगा डिस्टेंस अपॉन साउंड की स्पीड, जो कि हमने v मानी हुई है, ठीक है। तो डिस्टेंस है दोनों के बीच में L और स्पीड है साउंड की v। तो ये हुआ जो फर्स्ट पल्स जनरेट हुआ जो ऑब्जर्वर को सुनाई देगा। अब ये कहता है कि आफ्टर टाइम टी जब वो सेकंड पल्स जनरेट करेगा तो आपका सोर्स पहुँच चुका होगा S2 पे, और जो डिस्टेंस उसने कवर किया वो होगा V S into capital T, जो टाइम पीरियड टी होगा उसका। अब यहाँ से जो सो आपका पल्स जनरेट हुआ वो ऑब्जर्वर को सुनाई देगा आफ्टर टाइम टी टू, और वो कितना होगा, वो होगा आपका कैपिटल टी टाइम पीरियड, जिसके बाद उसने एक तो कैपिटल टी हो गया जो टाइम पीरियड उसने लिया पल्स जनरेट करने के लिए, plus total distance upon speed. अब टोटल डिस्टेंस कितना है, टोटल डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक हो गया L plus V S T, ये वी एस टी उसमें डिस्टेंस में ऐड करना पड़ेगा, और साउंड की स्पीड आपकी वही रहेगी वी। जो दो पल्सेस के बीच में जो साउंड दो बार जनरेट हुआ उनके बीच के टाइम इंटरवल का डिफरेंस जो आएगा वो आएगा T two minus T one, जिसको हम टी डैश कह देंगे। अब what is T two, T plus L plus V S T upon V minus L upon V. अब इसमें एल अपॉन वी को अलग कर लो, plus V S T upon V अलग हो जाएगा, एल अपॉन वी से एल अपॉन वी कैंसिल हो गया, T plus V S T V S T upon V आ जाएगा। तो यहाँ से टी कॉमन ले लेंगे, फिर वी आपने एलसीएम ले लेना है तो ये आ जाएगा V plus V S upon V, तो ये आ गया T dash, T V plus V S upon V. अब हमें पता है कि जो अपर एंड फ्रीक्वेंसी रहती है आपकी, अपर एंड फ्रीक्वेंसी का मतलब ये हुआ जो आपको सुनाई देगी, ठीक है, वो कितनी होगी, वो होगी वन बाय टी डैश के बराबर, ठीक है, टाइम पीरियड के जो आपका आ रहा है दो कंसेक्टिव पल्सेस के बीच में, ठीक है। तो V upon V S one upon T, वो आपने टी डैश का इन्वर्स यहाँ पे ले लेना क्योंकि ये वन बाय है, ठीक है। तो न्यू डैश आ गया V upon V plus V S into nu. What is nu dash? ये हुआ अपर एंड फ्रीक्वेंसी जो आपको सुनाई देगी। What is new? ये एक्चुअल फ्रीक्वेंसी है जो आपका सोर्स जनरेट कर रहा है, जो कि वन बाय टी के बराबर है, ठीक है। तो अब आप देख रहे हो न्यूमरेटर इसमें छोटा है और डिनोमिनेटर बड़ा है क्योंकि प्लस हो रहा है। तो जब भी डिनोमिनेटर बड़ा हो तो उस केस में आपका लेफ्ट साइड की वैल्यू डिक्रीज कर जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो साउंड आपको सुनाई देगा वो आपको डिक्रीज होता हुआ सुनाई देगा, ठीक है, वो लगेगा कि कम होता जा रहा है जैसे जैसे आपका सोर्स दूर जा रहा है। अब ये एज्यूम करें कि अगर सोर्स आपकी तरफ को मूव कर रहा है तो आपकी जो डायरेक्शन हो जाएगी सोर्स की वो अपोजिट हो जाएगी। तो that means V S की जगह हम माइनस वी एस उसमें ले लेंगे। तो यहाँ पे जब वी एस की जगह माइनस वी एस पुट कर देंगे तो आपकी जो अपर एंड फ्रीक्वेंसी है वो आपकी इंक्रीज करनी चाहिए क्योंकि अब डिनोमिनेटर डिक्रीज कर गया। तो अब सोर्स जब आपकी ऑब्जर्वर की तरफ को मूव करेगा तो उस केस में जो फ्रीक्वेंसी होगी साउंड की वो ज़्यादा सुनाई देगी। आपको ऐसा लगेगा कि साउंड की स्पीड, जो साउंड है वो आपका इंक्रीज कर रहा है। अब इसमें सेकंड केस लेंगे हम, observer moving and source is stationary. इस केस में जब ऑब्जर्वर मूव कर रहा है और सोर्स आपका स्टेशनरी है तो हम क्या करते हैं, हम सोर्स को रेस्ट पे मान लेते हैं और ये अज्यूम करते हैं कि ऑब्जर्वर we not speed से आपकी तरफ को मूव कर रहा है, मतलब सोर्स की तरफ को मूव कर रहा है, ठीक है। अगर न्यू फ्रीक्वेंसी है सोर्स की और वो after time interval T pulses generate कर रहा है तो हम टाइम पीरियड निकाल लेंगे वन अपॉन न्यू, जो हमें पता है कि टाइम पीरियड करता है इनवर्स ऑफ फ्रीक्वेंसी रहता है। At any instant the separation between two pulses is given by, जो वेवलेंथ रहेगी पल्स जनरेट करने की होती है वेलोसिटी इनटू टाइम, वेलोसिटी होगी साउंड की और टाइम पीरियड हो गया T. After time period T वो क्या कर रहा है, पल्स को जनरेट कर रहा है। फिर ये कहता है hence the observer will receive the second pulse after receiving the first pulse at, जो सेकंड पल्स रिसीव करेगा वो करेगा टी डैश टाइम के बाद, ठीक है। तो टी डैश टाइम हो जाएगा velocity into time upon total speed. अब टोटल स्पीड आपने ये याद रखनी है कि एक तो साउंड आपके पास पहले कब आ रहा था, जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको कहूँ ये ऑब्जर्वर है और ये आपका सोर्स है। हम कह रहे हैं कि ऑब्जर्वर मूव कर रहा है we not speed के साथ, तो जब हम एज्यूम कर लेते हैं कि after time T capital T time के बाद वो यहाँ पहुँच चुका है we not into T, ये हम कहेंगे। अब जो नया यहाँ से जो सोर्स जो क्या करेगा पल्स जनरेट करेगा, तो पहले केस में तो पल्स को यहाँ तक पहुँचना पड़ा इतने डिस्टेंस तक, लेकिन दूसरे केस में जो पल्स है उसको पहुँच, उसको सिर्फ इतना ही डिस्टेंस कवर करना है। क्यों? क्योंकि अब ऑब्जर्वर यहाँ पहुँच चुका है, ठीक है। पहले ऑब्जर्वर शुरू में यहाँ था लेकिन अब ऑब्जर्वर यहाँ पहुँच चुका है। तो हुआ क्या ऐसे केस में हम कहते हैं कि मान लो अगर साउंड की स्पीड v है और आपकी जो स्पीड है वो we not है, तो नेट स्पीड क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, हमने पढ़ा है, और जो आपकी रिलेटिव स्पीड है वो कितनी हो जाएगी, v plus we not. जब दो स्पीड अपोजिट डायरेक्शन में चलती हैं तो साउंड को ट्रैवल करने के लिए जो नेट स्पीड होगी उसकी अब होगी v plus we not. तो यही बात आपने इसमें ध्यान में रखनी है कि जो आपकी नेट स्पीड अब आपने लेनी है वो लेनी है v plus we not, कि अब आपकी साउंड की स्पीड बढ़ गई क्योंकि ऑब्जर्वर उसकी तरफ को मूव कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे v की जगह v plus we not आपने ले लेना है। तो अब hence the apparent frequency is given by, apparent frequency क्या होती है, वन बाय टी डैश के बराबर, ठीक है। तो टी डैश आपने ये यहाँ पे पुट कर दिया, one by T. What is one by T, it is actual frequency. तो ये आ गया आपके पास अपरेंट फ्रीक्वेंसी। अब यहाँ पे आप देख सकते हो न्यूमरेटर बड़ा है तो that means आपकी फ्रीक्वेंसी लेफ्ट, लेफ्ट साइड की अपरेंट फ्रीक्वेंसी की वैल्यू ज़्यादा होगी। तो हम कहेंगे कि साउंड आपको ज़्यादा सुनाई देगा जब आप सोर्स की तरफ को भागोगे, ठीक है। अगर आप सोर्स की तरफ भाग रहे हो तो आपको जो साउंड सुनाई देगा वो इंक्रीज होता हुआ सुनाई देगा, ठीक है। और अगर हम बोलते हैं कि ऑब्जर्वर दूर जा रहा है तो उस केस में we not की जगह माइनस we not put कर लो वैल्यू में, ठीक है। तो माइनस we not put करेंगे क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट होगी, तो इससे आप देख सकते हो न्यूमरेटर छोटा हो गया, न्यूमरेटर छोटा हुआ तो आपको जो साउंड सुनाई देगा वो आपको डिक्रीज होता हुआ सुनाई देगा, ठीक है। तो ये हम कह सकते हैं जब आपने दूर जाना है तो आपको जो साउंड होगा वो डिक्रीज होता हुआ सुनाई देगा। अब तीसरा केस इसमें आता है when both source and observer moving. जब दोनों सोर्स और ऑब्जर्वर मूव करते हैं तो उस केस में हम एज्यूम कर लेते हैं कि जो ऑब्जर्वर है और जो सोर्स है दोनों एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। तो ओ वन आपका पहली पोजीशन है और सोर्स की पहली पोजीशन होगी एस वन। यहाँ पे जो ऑब्जर्वर है उसकी स्पीड लेंगे we not और यहाँ पे लेंगे वी एस। फिर ये कहता है the source emits a pulse of velocity v, जो हमने साउंड की स्पीड ली हुई है, of frequency nu and T with its time period. Time period का मतलब कितने टाइम के बाद दूसरी पल्स जनरेट होगी, ठीक है। Now since observer is moving the with the velocity of, is moving the velocity of pulse relative to the observer is v plus V naught, ठीक है। क्योंकि ऑब्जर्वर मूव कर रहा है, सोर्स की तरफ को मूव कर रहा है, तो जो साउंड की, अ, नेट वेलोसिटी आएगी वो आएगी v plus we not. जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि अगर आपका सोर्स की तरफ का ऑब्जर्वर मूव कर रहा है तो आपकी जो साउंड है वो जल्दी आप तक पहुंचेगी, और कितनी स्पीड से पहुंचेगी तो आपको ऑब्जर्वर की स्पीड उसमें ऐड करनी पड़ेगी साउंड की स्पीड में, ठीक है। Therefore the first pulse reaches the observer T1 is equal to L upon V plus V naught. जब वो पल्स जनरेट करेगा उसके बाद ऑब्जर्वर क्योंकि उसकी तरफ को भाग रहा है, तो मान लो अगर वो, अ, टी वन टाइम में पहुँच रहा है तो total length upon net speed, speed कितनी होगी साउंड की, v plus we not. अब मैंने आपको बता दिया कि साउंड की speed v plus V naught क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ऑब्जर्वर आपकी तरफ को मूव कर रहा है, इसलिए साउंड में उस स्पीड को ऐड करना पड़ेगा।
After time T the new position of observer be O two हमने बोला कि कैपिटल टी के बाद जब आपका सेकंड पल्स जनरेट होगा तो उस टाइम पे ऑब्जर्वर ओ टू पे होगा और आपका जो सोर्स होगा वो एस टू पे होगा, क्योंकि वो भी भाग रहा है और ये भी भाग रहा है, ठीक है? तो आपका जो न्यू डिस्टेंस होगा दोनों के बीच में होगा L new distance L plus अब V S minus V naught into T हमने लिया हुआ है। वी एस क्यों लिया? अगर वी एस ज़्यादा है तो डिस्टेंस बड़ा होगा, अगर we not ज़्यादा है तो डिस्टेंस कम होता जाएगा। तो नेट स्पीड कितनी है? नेट स्पीड अगर पॉजिटिव है मतलब ज़्यादा है नेट स्पीड वी एस ज़्यादा है तो डिस्टेंस बढ़, बढ़ेगा दोनों के बीच में, गैप बढ़ जाएगा। लेकिन अगर we not ज़्यादा है, वो ज़्यादा स्पीड से आ रहा है तो दोनों के बीच का गैप कम होता जाएगा, ठीक है? अगर वी एस ज़्यादा है तो गैप बढ़ता जाएगा और अगर we not ज़्यादा है तो गैप कम होता जाएगा। तो ये आपने इस नेट वेलोसिटी इसमें निकालनी है V S minus V naught. तो इस इक्वेशन से हम देख सकते हैं कि अगर we not बढ़ता है तो डिस्टेंस कम हो जाएगा दोनों के बीच में, और अगर वी एस बढ़ता है तो आपका डिस्टेंस बढ़ जाएगा। तो इसलिए नेट आपने स्पीड लेनी है V S minus V naught दोनों की। तो कितना डिस्टेंस दोनों में बढ़ा वो आपका net speed into time interval जो आपने टी लिया हुआ है। So the second pulse reaches the observer at time T. तो टी टू ये हो गया पहला टाइम पीरियड जो जो पल्स सेकंड जनरेट होगी उसका time period plus total distance upon total speed. Total distance क्या हुआ ये अभी हमने निकाला, और टोटल स्पीड होगी v plus we not, ठीक है, साउंड प्लस ऑब्जर्वर की speed. The time interval during which the two successive pulse, जो आपकी एक uh, दोनों पल्सेस के बीच का जो टाइम इंटरवल होगा सक्सेसिव पल्स के बीच में, वो आएगा T two minus T one, जैसा हमने पहले केस में किया था। तो टी टू आपने ये पूरी वैल्यू भरनी है और टी वन आपने ये वाली वैल्यू भर देनी है, ठीक है। फिर यहाँ भी आप देख सकते हो L upon V plus V naught आ जाएगा, तो इससे L upon V plus V naught cancel हो जाएगा, हमारे पास बचेगा V S minus V naught into T upon V plus V naught. तो ये आप देख सकते हो नेक्स्ट पेज पे, ये आपने कट कर दिए और ये आपके पास यहाँ रह जाएगा इंटू टी। फिर कॉमन आ जाएगा टी और एलसीएम ले लोगे, यहाँ पे वन बनना चाहिए तो एलसीएम लेंगे तो V plus V naught plus V S minus V naught, जब इसको टी को कॉमन लोगे आप तो। अब यहाँ पे क्या कट रहा है, यहाँ पे we not से we not cut जाएगा, तो V plus V S upon V plus V naught हो जाएगा। तो इसके साथ हमारा so the apparent frequency is given by वही वन बाई टी डैश, इसको इन्वर्स कर लेंगे ऊपर वाली इक्वेशन को, और what is one by T, it is again nu, या तो आपकी एक्चुअल फ्रीक्वेंसी होगी, और V plus V naught upon V plus V S आपकी वैल्यू दे देगी अपर एंड फ्रीक्वेंसी की। तो इसमें वही बात है कि अगर ऑब्जर्वर ज़्यादा तेज़ दौड़ रहा है और सोर्स की स्पीड कम है तो उस केस में न्यूमरेटर बड़ा होगा और फ्रीक्वेंसी आपको ज़्यादा सुनाई देगी। लेकिन अगर सोर्स की स्पीड ज़्यादा है और ऑब्जर्वर आपका स्लो है तो उस केस में आपको फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होती हुई सुनाई देगी। तो डिपेंड करता है दोनों में किसकी वैल्यू ज़्यादा है, ठीक है। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपर एंड फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, Doppler Effect के आर्टिकल्स को अच्छे से समझ सकते हो कि कब सोर्स किस तरफ को मूव कर रहा है तो आपकी फ्रीक्वेंसी पे उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी।